स्वागत है दोस्तों आप सभी का सुजस बुलेटिन में। तो दोस्तों आज हम 18 दिसंबर की सुजस पढ़ेंगे और आज की सुजस आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद सिद्ध होगी, क्योंकि आज की सुजस में पाँच से छः फ्लैगशिप योजना की चर्चा हुई है। उन सभी योजनाओं को हम पॉइंट बाय पॉइंट पढ़ेंगे। और कल 17 दिसंबर की सुजस के अंदर राजस्थान की चार वर्षों के अंदर जो योजना चर्चा में थी और जिन योजनाओं से प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते थे वो योजना का कल वीडियो डाल दिया गया था और मैं आशा करता हूँ सभी वीडियो वो देखे होंगे, और नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, वो जाके वीडियो ज़रूर देखें। दो प्रश्न हर परीक्षा के अंदर उन योजना से पूछे गए हैं अब तक, आगे भी पूछे जाने की पूरी संभावना रहेगी। और उसी तरह आज की वीडियो में पाँच से छः फ्लैगशिप योजना है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है हर भर्ती परीक्षा के लिए। तो सबसे पहली हमारी योजना है मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना। तो मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना कब स्टार्ट की गई? 2 अक्टूबर 2011 को। तो कब स्टार्ट की गई? दो दस ग्यारह। तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं दो दस ग्यारह, मैंने तो इस तरह से याद रखा था दो दस ग्यारह। तो 2 अक्टूबर 2011 को मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना शुरू की गई। राजकीय चिकित्सालयों में आईपीडी और ओपीडी में रोगियों को निःशुल्क दवा दी जाती है। तो चिकित्सालयों के अंदर जो आईपीडी और ओपीडी है उन दोनों को निःशुल्क दवा इस योजना के माध्यम से दी जाती है। आवश्यक दवाई सूचियों में शामिल कितनी है? पंद्रह सौ चौरानवे दवाइयाँ हैं और साथ में नौ सौ अट्ठाईस तो है सर्जिकल और एक सौ पिचासी है सुचर्स। सहित कुल कितनी दवाइयाँ हो गई? सत्ताईस सौ सत्तात आइटम निःशुल्क उपलब्ध मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना के माध्यम से उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। तो एक तो अंत में जो आइटम है कितने हैं? सत्ताईस सौ सात और कुल दवाइयाँ कितनी है? पंद्रह सौ चौरानवे। ये दोनों पॉइंट जरूर याद रखें। और कब स्टार्ट की गई? दो अक्टूबर दो हज़ार ग्यारह को। और वर्तमान सरकार के चार वर्ष के कार्यकाल में अब तक छत्तीस सौ अस्सी करोड़ का व्यय इस योजना के लिए किया गया है। तो ये पॉइंट इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके अंदर तीन ही बातें इंपॉर्टेंट है। एक तो इसकी डेट है, दो अक्टूबर 2011 को मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना स्टार्ट की गई, जिसमें सम्मिलित कुल दवाइयाँ पूछे तो पंद्रह सौ चौरानवे दवाइयाँ हैं और कुल आइटम पूछे तो सत्ताईस सौ सात है, जो नौ सौ अट्ठाईस तो सर्जिकल है और एक सौ पिचासी सूचर्स है।
और आईपीडी और ओपीडी चिकित्सालयों के अंदर राजकीय में निःशुल्क दवा दी जाती है मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना के माध्यम से। नेक्स्ट पॉइंट हमारा मुख्यमंत्री निःशुल्क निरोगी राजस्थान योजना इंपॉर्टेंट है, हर भर्ती परीक्षा के अंदर इन फ्लैगशिप योजनाओं से एक प्रश्न तो पूछा ही जा रहा है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने वर्ष 2022-23 के राज्य बजट में सभी प्रदेशवासियों को राजकीय स्थलों में निःशुल्क उपचार उपलब्ध कराने की घोषणा की गई थी। तो इसके तर्ज पर काफ़ी योजना भी चलाई गई थी। इसके तहत 1 मई 2022 से सभी प्रदेशवासियों के लिए राजकीय चिकित्सालयों में आउटडोर व इंडोर मरीजों के लिए दवा जांच सहित उपचार की सुविधा भी निःशुल्क हो गई थी। तो आप बता सकते हैं 1 मई 2022 को और 1 मई 2021 को कौन-कौन सी योजना चली थी? पहले आप 21 का बताना फिर 22 का। तो 1 मई 2021 को सबसे महत्वपूर्ण योजना है जो परीक्षा में पूछे जाती है बार-बार, मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना, जिसमें पहले 5 लाख का बीमा दिया जाता था, बजट 2022-23 के अंदर 5 से बढ़ा के 10 लाख कर दिया गया। और 1 मई 2022 को दुर्घटना बीमा योजना निकाली जिसमें 5 लाख की बीमा राशि दी जाती है। तो इस योजना में कुल पंद्रह सौ चौरानवे दवाइयाँ सम्मिलित है और ग्यारह सौ तेरह सर्जिकल व सुरक्षित आवश्यक दवाइयाँ शामिल है निरोगी राजस्थान के अंदर। तो इसका पॉइंट तो वही है कितनी दवाइयाँ शामिल है। और ये 1 मई 2022 को और 1 मई 2021 को दोनों योजना याद रखना। नेक्स्ट है हमारी फ्लैगशिप योजना शुद्ध के लिए युद्ध अभियान, ये इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट लगा लेना, परीक्षा में प्रश्न आने वाली भर्ती परीक्षा में आपको देखने को मिलेगा। प्रदेश में खाद्य पदार्थों में मिलावट को रोकने के लिए शुद्ध के लिए युद्ध अभियान संचालित किया गया है। तो किन के लिए? जो खाद्य पदार्थ है उसमें काफ़ी मिलावटखोरी मिलावट करते हैं, उनको रोकने के लिए शुद्ध के लिए युद्ध अभियान संचालित किया गया है। तो ये कब से स्टार्ट किया गया है? 26 अक्टूबर 2021 से। साथ में एक योजना और संचालित की है कि राजस्थान में शुद्ध के लिए युद्ध अभियान में मिलावटखोरी की सूचना देने वाले को इक्यावन हज़ार रुपये का इनाम दिया जाएगा। इंपॉर्टेंट लगा लेना, डायरेक्ट पर्सन पूछा जाएगा कितने हज़ार रुपये का इनाम दिया जाता है, तो इक्यावन हज़ार रुपये। और शुद्ध के लिए युद्ध अभियान के तहत त्योहारों के समय विशेष जांच की जाती है, क्योंकि त्योहारों के समय ज़्यादा मिठाइयाँ आती है, उनमें ज़्यादा मिलावट होती है। कि बीते 4 वर्ष में अब तक खाद्य पदार्थों के तैंतीस हज़ार तीन सौ उनतीस नमूने लिए गए हैं, जिनमें से इकहत्तर सौ छब्बीस है वो मिलावट प्रकरण पाए गए हैं। तो आप देख सकते हैं किस तरह से मिलावट हो रही है और राजस्थान सरकार कितना प्रयास कर रही है मिलावट खोरियों की तरफ।
तो काफ़ी इंपॉर्टेंट योजना है शुद्ध के लिए युद्ध अभियान, जो कब संचालित की गई? 26 अक्टूबर 2021 को। और इसी के साथ मिलावटखोरी सूचना देने वालों कितने रुपए? इक्यावन हज़ार रुपये। और ये किसके लिए शुरुआत की गई है? कि खाद्य पदार्थों के अंदर जो मिलावटखोरी मिलावट करते हैं उनको पकड़ने के लिए। नेक्स्ट है हमारा पॉइंट, मुख्यमंत्री निःशुल्क जांच योजना। तो कब शुरुआत की गई जांच योजना? 7 अप्रैल 2013 को। और दवा योजना दो दस ग्यारह और जांच योजना चार सात तेरह। दोनों डेट इंपॉर्टेंट है, याद रखना। तो निःशुल्क जांच योजना 7 अप्रैल 2013 को शुरू की गई थी। इसके तहत राजकीय चिकित्सालयों में मरीजों की निःशुल्क जांच की जाती है और बीते 4 वर्षों में 8.70 करोड़ मरीजों की 2390 लाख जांचें इस योजना के माध्यम से अभी तक की जा चुकी है। तो इसकी डेट इंपॉर्टेंट है और तो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं इस योजना के माध्यम से। चलते हमारे नेक्स्ट योजना है निरोगी राजस्थान अभियान, इंपॉर्टेंट लगा लेना। स्वास्थ्य मित्रों की सहायता से राजस्थान को निरोगी बनाया जा रहा है। तो एक बार हम पढ़ते हैं। इस योजना के तहत प्रदेश में चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की विभिन्न कार्यक्रमों तथा गतिविधियों के साथ ही स्वास्थ्य मित्रों की मदद से बीमारियों की रोकथाम और उपचार की व्यवस्था की जा रही है। तो किन के माध्यम से? स्वास्थ्य मित्रों के माध्यम से। अभियान के तहत प्रत्येक राजस्व ग्राम में स्वेच्छा से कार्य करने वाले एक महिला व एक पुरुष को स्वास्थ्य मित्र सहित कुल बयासी हजार छह सौ तेरह का चयन कर प्रशिक्षित किया जा चुका है इस योजना के माध्यम से। तो राजस्व सॉरी स्वास्थ्य मित्र के अंदर कौन है? एक महिला और एक पुरुष प्रत्येक राजस्व ग्राम में स्वेच्छा से। और नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट लगा लेना आईपीडी टावर, जो हर बार परीक्षा के अंदर प्रश्न पूछा जाता है। तो सबसे पहले आईपीडी टावर है कहाँ पे? डायरेक्ट याद रखना जयपुर के अंदर। तो अब इस आईपीडी टावर के बारे में हम पढ़ते हैं पॉइंटों के माध्यम से। जयपुर में विश्व स्तरीय चिकित्सा स्वास्थ्य उपलब्ध करवाने के लिए आईपीडी टावर लगाया गया है। तो ये तो डायरेक्ट याद रखना है कहाँ पे है, जयपुर में। अब इसके पॉइंट पढ़ते हैं। मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने सवाई मानसिंह स्टेडियम, जिसे हम एसएमएस अस्पताल में कहते हैं, विश्व स्तरीय चिकित्सा सुविधा उपलब्ध करवाने के लिए लगभग पाँच सौ छियासी करोड़ रुपए की लागत से 116 मीटर ऊंचा आईपीडी टावर बनाने की निर्णय लिया था। ऊंचा कर लेना यहाँ पे कितना मीटर है, 116, और कुल लागत पूछे तो पाँच सौ छियासी करोड़ रुपए। तो यहाँ से डायरेक्ट दो परसेंट बनते हैं। आईपीडी टावर है कहाँ पे? जयपुर के अंदर। और एक कुल लागत पूछे तो पाँच सौ छियासी करोड़ रुपए, और कितना मीटर ऊंचा है? 116 मीटर ऊंचा है ये यहाँ पे आईपीडी टावर। और इसका शिलान्यास कब किया गया? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट लगा लेना, 5 अप्रैल 2022 को।
इस आईपीडी टावर का शिलान्यास किया गया। तो कब है? 5 अप्रैल 2022 को। आईपीडी टावर बनने से एसएमएस अस्पताल में एक साथ 1200 बेडों की सुविधा बढ़ेगी तथा टावर पर मरीजों के लिए एम्बुलेंस की सुविधा के लिए हेलीपैड की व्यवस्था भी की जाएगी। तो ये आईपीडी टावर के ऊपर क्या हेलीपैड भी बनाया जा रहा है। वर्तमान में सवाई मानसिंह अस्पताल में बेडों की संख्या कितनी है? 2461 और ओपीडी काउंटर कितनी है? 25 और ऑपरेशन थिएटर है 18 और 8 है माइनर ऑपरेशन थिएटर। जब आईपीडी टावर लग जाएगा तब तो बारह सौ तिरालीस बेड अतिरिक्त क्षमता के उपलब्ध होंगे और चौबीस सौ तो ऑलरेडी हैं ही। और 10 नए ऑपरेशन थिएटर, तो 25 पहले थे और 10 और बनेंगे तो कितने हो गए? 35 ऑपरेशन थिएटर। 4 कैथ लैब भी स्थापित होगी और 100 OPD registration counter IP tower sorry IPD tower बनने के बाद उपलब्ध होंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये आईपीडी टावर से एक परसेंट हर परीक्षा के अंदर पूछा जाता है। इतना सब डिटेल से आपसे पूछा नहीं जाएगा, तो मैंने एक साथ सभी पॉइंट आपको क्लियर कर दिए गए थे। इसमें सिर्फ आपको इतने पॉइंट याद रखना है। आईपीडी टावर है कहाँ पे? जयपुर के सवाई मानसिंह स्टेडियम अस्पताल के अंदर। और दूसरा पॉइंट है ये कितने मीटर ऊंचा है? 116 मीटर। और कुल लागत पूछे तो 586 करोड़ रुपए। और कब शिलान्यास किया गया? 5 अप्रैल 2022 को। बस ये तीन पॉइंट आप ज़रूर याद रखना, परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो आज की सुजस के थे। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग ने पूर्व में लिंग प्रशिक्षण के लिए लिप्त व्यक्तियों की सूचना देने वाले व्यक्तियों को मुखबिर योजना है, उसके अंदर जो दी जाने वाली सहायता राशि है या प्रोत्साहन राशि को 6 जुलाई 2021 से ढाई लाख रुपए से कितना कर दिया गया है? 3 लाख रुपए। तो कहा जाए कि कभी कोई भी चिकित्सा अस्पताल के अंदर भ्रूण का लिंग का प्रशिक्षण करवा रहा है तो आप किसी की सूचना देंगे कि कोई भी व्यक्ति इस तरह से करा रहा है, क्योंकि राजस्थान में अवैध है भ्रूण का लिंग प्रशिक्षण करना, तो आप सूचना देंगे तो मुखबिर योजना के तहत पहले आपको ढाई लाख रुपए मिलते थे, तो अब इस योजना के माध्यम से आपको 3 लाख रुपए उपलब्ध करवाए जाएंगे, जो कब किए गए थे? 6 जुलाई 2021 से। नेक्स्ट पॉइंट हमारा, ये थोड़ा ओल्ड पॉइंट है बट इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ये कोरोना के काल का है कि कोरोना प्रबंधन के लिए राजस्थान मॉडल को प्रधानमंत्री सहित देश और विदेश में सराहना मिली थी। और राजस्थान के कौन से मॉडल थे? एक तो भीलवाड़ा मॉडल और रामगंज मॉडल को केवल देश में ही नहीं अपितु अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ही बनाया गया था। और प्रश्न भी पूछे गए इन दोनों मॉडलों से कौन कौन से थे? भीलवाड़ा मॉडल और रामगंज मॉडल।
और स्वास्थ्य विभाग ने पूर्व लिंग प्रशिक्षण के लिए कितनी राशि कर दी है? अढ़ाई लाख से तीन लाख कर दी है मुखबिर योजना के तहत, जो कब की है? छः जुलाई 2021 को। अब नेक्स्ट पॉइंट हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जो हम बाद में करते हैं, एक बार सुजस को रिवाइज कर लेते हैं चारों योजना को। अब आप इनकी डेट ज़रूर याद रखना, मैं एक बार फिर से बता देता हूँ जो पॉइंट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है। मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना दो दस ग्यारह, इसकी डेट याद रखना, परीक्षा में पूछी जाती है। तो चिकित्सा के अंदर आईपीडी और ओपीडी को निःशुल्क दवा उपलब्ध कराई जाती है। तो कुल दवा पूछे तो पंद्रह सौ चौरानवे है और कुल आइटम पूछे तो जो सर्जिकल और सूचर्स को मिलाकर कितनी है? सत्ताईस सौ सात। इन तीनों पॉइंटों को आप याद रखना। और नेक्स्ट है मुख्यमंत्री निःशुल्क निरोगी राजस्थान। तो निरो, निरोगी राजस्थान के तहत जो एक मई 2022 से जो योजना थी दो, वो याद रखना। और इसके लिए दवा जांच सहित जांच कितनी दवा उपलब्ध कराई जाती है वो तो आपने ऊपर याद कर ली थी। और नेक्स्ट है हमारा शुद्ध के लिए युद्ध अभियान, एक तो ये किन के लिए चलाया गया है ये याद रखना, मिलावटखोरियों के लिए। और कब शुरुआत किया गया? छब्बीस अक्टूबर 2021 को। और मिलावटखोरी की सूचना देने वालों को कितने रुपए? इक्यावन हज़ार रुपये। ये तीन पॉइंट इस योजना के लिए याद रखना। मुख्यमंत्री निःशुल्क जांच योजना तो कब हुई? सात तारीख चौथा महीना और 2013, जिसे हम सात चार तेरह बोलते हैं, सात अप्रैल 2013। सॉरी। अब हमारा नेक्स्ट पॉइंट है निरोगी राजस्थान अभियान, जिसे स्वास्थ्य मित्रों की सहायता से बीमारियों को रोकथाम एवं उपचार की सहायता उपलब्ध कराई जाती है। और स्वास्थ्य मित्र में एक महिला और एक पुरुष। और आईपीटी टावर कहाँ पे है? जयपुर में। कुल लागत पूछे तो पाँच सौ छियासी करोड़ रुपए। और ऊंचाई पूछे तो आईपीटी टावर की कितनी है? 116 मीटर। और इसका शिलान्यास कब किया गया? पाँच अप्रैल 2022 को। ये पॉइंट है जो परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना। और ये मुखबिर योजना के अंदर जो पूर्व लिंग परीक्षण करवाते हैं उनके लिए कितनी राशि कर दी गई है? ढाई लाख से तीन लाख। और कब की गई? छः जुलाई 2021 को। और कोरोना प्रबंधन के अंदर राजस्थान के दो प्रसिद्ध मॉडल कौन से थे? एक तो भीलवाड़ा और एक रामगढ़। अब ये दो प्रश्न है जिसमें एक मैं करवाऊंगा और एक आप करोगे। पहला क्वेश्चन है बोन मेरो एवं ऑर्गन, ऑर्गन के अंदर किडनी, हार्ट और लीवर ट्रांसप्लांट, कुल्ला प्रत्यारोपण सहित अन्य गंभीर बीमारियां का निःशुल्क इलाज कौन सी योजना के तहत किया जाता है? तो निःशुल्क इलाज योजना, मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना, प्रधानमंत्री दवा योजना या प्रधानमंत्री जांच योजना। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। एक तो बोन मेरो आ गया, कोक्लियर इम्प्लांट आ गया और ऑर्गन आ गए सभी, किडनी, हार्ट और लीवर ट्रांसप्लांट, कुल्ला प्रत्यारोपण। तो राजस्थान एकमात्र एक ऐसा जिला राज्य है जो इन सभी बड़ी बड़ी रोग बीमारियों का निःशुल्क इलाज करवा रहा है। तो वो कौन सी योजना के माध्यम से? मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना के माध्यम से। तो कब शुरुआत की गई? एक मई 2021 को। और इसमें कितने लाख का बीमा है? दस लाख रुपए का बीमा उपलब्ध करवाया जाता है। ये नेक्स्ट क्वेश्चन आप सही करेंगे और मैं आशा करता हूँ कमेंट बॉक्स के अंदर इसका कमेंट उत्तर देंगे। राजस्थान में कहाँ सैटेलाइट अस्पताल एवं जिला चिकित्सालय में आईपीडी ब्लॉक भवन का निर्माण राजस्थान में किया गया है? तो इसके अंदर सबसे पहले सैटेलाइट का कहाँ पे है और जिला चिकित्सालय में आईपीडी ब्लॉक भवन का निर्माण किस जगह पर है? तो पहले सैटेलाइट वाला आएगा और उसके बाद ये आएगा। तो आप इन दोनों का आंसर कमेंट बॉक्स के अंदर बता दीजिए। मैं इतना बता देता हूँ कि सैटेलाइट अस्पताल का निर्माण झालावाड़ के अंदर, झालरापाटन के अंदर हो रहा है। तो कहाँ पे? झालरापाटन झालावाड़ में सैटेलाइट अस्पताल का निर्माण किया गया है। और दूसरा इसके अंदर इन दोनों में से ए ऑप्शन होगा या बी, कमेंट बॉक्स के अंदर आप ज़रूर बता दीजिए। तो धन्यवाद दोस्तों, आज हम राजस्थान की महत्वपूर्ण फ्लैगशिप योजनाएं पढ़ी थी। तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने मित्रों के साथ और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। धन्यवाद दोस्तों।